असलाम अलेकूम, अमाओं के लाडलो और पापा की परियो, कैसे हैं सब? हमना विद इको टू रवान, आपका लेसन नमबर है, 40 MCQs के लिहाज से, मतलब कुईस के लिहाज से, मैं हमेशा भोल जाते हूं, आपका ये लेसन, ये चप्टर बहुत जदा इंपॉर्टन्ट है, जो कुईस अभी आपका आना है, शायद कल देट है उसकी, नए, पर्सों है उसमें भी आपके, ऊब कुईस बनेंगे वो इसी लेसन से तकरीब देवार है क्योंकि यहाँ पे इस लेसन में आपको लेगवज रिविईू नाम से पता चल रा हैorama कि आपने लेगवज से, वों, उसके钟 मेकश जो है, मतलब आप जब कुछ रिटन फार्म में में देते हैं अपने लेटर वगेरा अप्लिकेशन मॉमोस जो भी आपने इतना पढ़ा है 39 लेसंस तक उन में जो है आपने बहुत से मेकैनिक्स सीखे हैं आपने जो हैं कुछ ऐसी चीज़े हैं जो स्टार्ट में हम लोग कैपिटलाइज करते हैं निमरिक फार्म में लिखते हैं उनके अप्रिवेशन लिखते हैं सिंबल्स यूज करते हैं स्पैलिंग्स उसके करेक्ट होने चाहिए हैं तो यहां पर भी यह सारी चीज़ें जो हैं आपकी नाइन है मेरा खासे 9 मेकैनिक्स हैं आपके लैंग्विज रिवियू के पहला है कैपिटलाइजेशन इटलिक्स अब्रिवियेशन अक्रोनेम्स नंबर्स अनिमरेशन सिंबल्स एक्वेशन एंड लास्ट आपका है अच्छा याद आया है एक और बात आप लोग कह रहते हैं हमारा जो क्विज है वो 33 से 40 तक है तो ले मैंने आपके लेक्टर्स कंप्लीट कहा दी है 33 भी आपको दे दी है और 40 भी देने जा रही हूं के अच्छा जी स्चार्ट करते हैं Capitalization जो चीज है उसके आपको पता है स्चार्ट से हम लोग जब चोटे ऋता हैं कहते हैं पहला woord जो है वो हमने capital लिकना होता है जो भी word लिख रहे हैं वो हमने पहला word, पैला capital लिखना है लेकिन उसकी शर्त यह है कि हम मलोग जब अपनी बात स्टार्ट करेंगे तब capital लिखेंगे यहनी है कि एक बात उसमें का रहे हैं जितने भी word हम लोग लिखना है उन में जो है capital letter लिखना है कभी भी नहीं ऐसा जब हम लोग बात start कर रहे हैं तब हमने capital word लिखना है अब इस capital को देख लें इन्हों ने तीन बातें की हैं ठीक है थी पॉइंट्स की हैं थी पॉइंट्स में बात की है तो तीनों पॉइंट्स में C, capitalize, capitalize, unless इनका C और U जो है वो capital रहे हैं क्यों क्योंकि एक बात उन्हों ने की वो खतम होगी दूसरी बात start करें फिर आपका capital word और तीसी बात start की है फिर आपका capital word अच्छा जी यह जो word line मैं अन्डर लाइन की है यह आपके हर जो है ना उसमें लि capitalizing letter, the following are the most common, बहुत से rules बनाएगे हैं capitalize करने के लिए लेकिन जो most important rule है वो तीन है जो common हम लोग यूज करते हैं, वो तीन हैं capitalize the first word of a sentence, आप किसी sentence में बात कर रहे हैं तो उसका capital word है, start में हम लोग अने capital लिखना है, including sentence city in quotations, ठीक है, आपने चाहे अपनी quotation में बात लिख रह आप वैसे बात कर रहे हैं, लेकिन आपने first word है, वो capital letter लिखना है, for example, देख ले, the QA engineer has been quoted as saying, यहापे देख ले, the start हुआ word आपका capital से, लेकिन QA फिर उन्हें capital लिखा, क्यूंकि आपकी जो nouns या pronouns जो हते हैं आपने उनको भी capital ही लिखना होता है, नीचे आ रहे हैं, कोटेशन शुरू होरी है, कोटेशन उन्हें किया, the main source of connector failure found in the analysis is seal deformation caused by pressures in excess of thousand pi से जो भी है, मुझे नहीं पता, physics के साइन्स इतने मुझे नहीं आते हैं, यहाँ से बात कर रहे हैं, कि जब कोटेशन में बात लिखी है, तब भी उन्हेंने दा का T, जो capital ही रखा है, alphabet, नेक्स कर रहे हैं, second बात है, capitalized proper nouns, including any particular person, आपने जो proper noun है, नाम किसी का भी होगा, उसको भी आपने first alphabet, capital ही रखना है, object होगा, place, project, institution, river, vessel, culture, ethic group, formal job title, आपने जो भी आपका जो particular noun है, आप यहाँ पे नाउन्स की दो टाइप होती है, यहाँ पे नाउन्स की दो टाइप होती है, यह common noun है, मैं proper noun के बात का रही है, आपने जब भी proper noun कुछ भी लिखना है, तो उसका जो पहला alphabet है, वो capital लिखेंगे, ठीक है, अब यह पहली बात और दूसी बात तकरीबन एक जासी है, लेकिन कुछ डिफरेंस यह है, कि आपने noun का जिकर कर दिया, unless you are following a documentation style, that specific otherwise, अगर तो documentation style यूज कर रहे है, उनमें उन्होंने आपको bound का दिया, कि आपने यही style यूज करना है, इदर यह चीज करनी है, यह नहीं करनी, तब तो आपने वही करना है, जो उन्होंने आपको boundation दे दिया, otherwise, अगर आपको boundation नहीं दी होईगी, तो वो कहरे है, capitalized titles of books, periodicals, published and unpublished reports, articles and documents section, तब भी आपने करना है, यह भी वही चीज होई नाउन्स ही है, आपके, जो books वगरा है, periodicals, पुब्लिश भी किसी ना, किसी इनसान ने करना है, तो यह सारी चीज है, आपकी starting वाला first alphabet, आपने capital लिखना है, अच्छा जो चीज उनने तीन बातें की है, उनको थोड़ा जो ही बात, जो आपने pronouns को capitalize करना है, यह है, capitalize all nouns, pronouns, verbs, adjectives, adverbs, and subordinate conjunctions, capitalize any word, regardless of part of speech, आपने कोई parts of speech यूज करे है, जैसे वो preposition होगी, या कुछ और, इन में आपने capitalize नहीं करना, लेकिन अदर वाइस आपका noun, pronoun, conjunction, subordinate, conjunction, adverbs, verbs, adjectives, यह सारी चीजें जो है, आपकी capitalize होगी, नेक्स्ट वो बात करें के आपने, if it is the first or the last word of the title, or subtitle, or a proper noun, or if it follows a punctuation mark, indicating a break in the title, पीछे जो है, पिछले लेसन से शायद उसमें punctuation mark, आपने use करने थे, punctuation mark में, जब हम लोग कोई बात अपनी खत्म करते हैं, तो last में एक full stop डलते हैं, उस full stop का मतलब क्या होता है, कि हमारी यहां पर बात खत्म हो रही है, next बात हम लोग स्टार्ट करें, वो दूसरी बात है, और उसमें हम लोग ने, जो भी बात करनी है, वो करते हैं, मैं आपको वैसे और ली बताओं, मैं भी जब जहाँ पर हम लोग थी कि हम, तो हम लोग ने कोई बात करनी होता है, और ली तरिटन फार्म में नहीं कर देख लिव लोग नहीं, रिटन फॉर्म में होता हैं, था अपनी सेटों कर दिया है। कुछ सांस ले रहे ह। और नेक्स करने लगे। हम लोग जली कोई बात करते हैं उसमें भी होता है कि हम जोग थक जाते हैं यूँ सेटों छाप ऑफने इस त्रॉप लेते हैं और फिर आंगे बात कान्टीजों करते हैं। तो यहां पर भी वही चीज़ उनने का हुआ है नेक्स है जनरल गाइडलाइन्स फर कैपिटलाइजिंग साइन्टिफिक तरम्स अब हम लोग उनके पास कभी कभी साइन्टिफिक तरम्स भी आ जाती होती है सन, मून, अर्थ, गलैक्सी, प्लैनेट, स्टार्स, यह सारी अस्टरोइज इन में हम लोग कैपिटलाइजेशन कैसे करेंगे वह एक लिए इच डिसिप्लाइन है इस उन स्पेसिफिक कन्वेंशन फर डिटर्मेंग विच टरम्स भी कैपिटलाइज अब जेनरल जो हम लोग ने कैपिटलाइज चीजों को करना है वह क्या है कैपिटलाइज एस्ट्रोनिमिकल हाँ जी ठीक है वर्ड टरम्स सच एस नेम्स ऑफ गलैक्सीज, कॉंस्ट्रिलेशन, स्टार्स, प्लैनेट्स, एंदेर सैटलाइट्स, एंदेर सेटलाइट्स, डे जो अब जेने हैं, हाइवर थे टरम्स, एर्थ, सन, और मून इर अफन नोट कैपिलाइज, कभी-कभी ऐसा भी होता है, का हम लोग इन वोर्ड च कैपिटलाइज नहीं करते हैं, वह क्यों नहीं करते हैं, क्यों किए हम लोगों ने उन जो नेम हैं या नाउन्स हैं, उनको ह हम लोग ने इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देनी होती ठीक है एक एक जेमपल आपके क्विज में आती होती तर सुन इस एन ओर्डिनरी स्टार अब देख लें यहां पर हम लोग उसको इंपॉर्टेंस नहीं दे रहें वीनस एंड एर्थ डिफर सिग्निफिकंटली इन दा कंप फॉर्प जो किया है वह इन दो नाउंस को या कर्म्स को किया सन को इतनी जदे इंपॉर्टेंस नहीं देर हें तो उसको हमना नहीं किया नेक्च आहें एक ना कैपिटलाइस करने की जिदेंड होनान दी या दूनाट तर मेडिकल ट क्वीड अफब तॉर्ट आप अगर कोई प्रॉपर नाउन दे रहे हैं मेडिकल टॉम्स में भी तब आपने उसको कैपिटलाइज करना है अदर्वाइज आपका कोई तुक नहीं बनता कि आप उसको कैपिटलाइज करें एक्जाम्पल्स देखने इन अफ्रेक्शियस आपने इनको यह वर्ड देख लिएजेगा कैपिटलाइज नहीं किया क्यूंकर यह प्रॉपर नाउन नहीं नहीं है medical terms तो हैं लेकिन proper noun नहीं है तो इनको capitalize नहीं करना अच्छा इस lesson में मैंने कोई भी highlight जो है वो इतना ज्यादा येलो नहीं किया क्योंकि सारी चीज़ें इंपॉर्टन है आपको सारी चीज़ें पता होने चाहिए किस चीज में हम लोग ने क्या करना है तो ख्यार रखिएगा इसमें मैंने कोई ऐसी as such आप लोगों को quiz का नहीं बताया लेकिन ये पूरा topic जो है आप लोगों का quiz में शामिल है एक दो जो है वो questions पहन सकते हैं उनको शायद मैंने mention कर दिया है अच्छा italics second आपका mechanics है Use unless you are following a style guide that specifies otherwise अगर तो आप कोई style guide follow कारें तब तो आपने वही follow करना है लेकिन जब नहीं follow कारें तो जो हम लोगों आप लोगों को बता रहे है mechanics दो करने का तरीके वही यूज करने है अच्छा जो इतलिक्स कब-कब यूज करते हैं आप लोग इतलिक्स लेलिक है नहीं नहीं italicized titles of journals, books, newsletters, manuals, letters, words, terms and equations, symbols that are being highlighted for discussion आपने उस चीज को italic word में करना है जिस चीज को आपने हाइलाइट करके उसके उपर discussion करने है अगर मैं कोँगे मैंने आज की discussion आप लोगों की language review और mechanics पर करना है तो उनको उनने हाइलाइट कर दिया है यहां पर भी आप लोग देख ले है इतलिक words जाएं यह जो चीज है यह थोड़े से और बोल्ड करके उनने लिखे हैं ताकि आपको पता हो कि आपने इस चीज को पढ़ना है और इसके अंदर जो चीज हैं वो आपको बताई जारे है गयाने foreign words, words are phrases that are being emphasized and names of specific vessels आप सब चीजों को italics में कर देखते हैं लेकिन वो चीजें जिनके उपर आपने highlight करके बाद में discussion करनी है ठीक है अब titles of journals, books, newsletters and manuals में उन्होंने example दे दिये है the journal of the American chemical society, यह आपका journal आ गया, aviation week and space technology आ गया, यह आपको book एक दे दिया है, हैंड book of physical constants है और इसी तरह operations, manual, manual आपको दे दिया है और साथ में pollution, abstracts दे दिया है अब आपके names हैं जिन पर आपने बात करनी है बाकाइदा उसके discussion करनी है वो आपने italic में लखना है, simple words में यही बात है next हो कहने letters, words, terms and equation symbols that are being highlighted for discussion वो चीजें वो letter, वो words, वो terms यह वो equations जो आपने highlight italic तब ही करना है जब आपने किसी बात को highlight करके उसके discussion करना है discuss करना है वो आपको italic में लिखना है, उपर journals, names, books and manuals कर दिया निचे आपके letters, words, terms, equation, symbols कर दिया मतलब इन सब में main जो बात है वही है कि आपने जिस चीज के ओपर discussion करनी है वो आपका italic में होगा अच्छा जी, if either one or two is negative, equation eight describes a convex reflection surface आपकी one or two negative हो सकती है equation लेकिन जो eight equation है वो describe करेगी convex reflecting surface तो इनने जो highlight किया है वो, highlight कह रही हूं italic जो words यूज की है वो equation eight है क्योंकि equation eight जो है वो convex reflection बताएगी ना के one or two और example से इनको देख लीजिए गा, foreign words हम लोग जो foreign words होते ना उनको भी italic करते है Against the criminally stubborn convictions of the professional officer, cops that courage, length and neck steel must carry the day, the machine gun was the ultimate argument इसमें देख लें उनने सारे words लें, simple आपकी form में है, लेकिन elan है या ellen है जो भी कह लें, उसको उनने italic form में लेक है नेक्स उनने दो तीन example और देदी है, यह foreign words है, जो हम लोग यह देख लें, private, docent, यह वले words है, foreign words है, हम लोग आम अपनी language में यूज नहीं करते हैं, इनको भी italic words में लिखते है the SPOT, यह आपकी एक form है, उसको जो है, वो कहने, for system, देखने वर्ड, प्रोब्रेटराइट, observation, dealer, टेर, ठीक है न, यह भी words जो हैं, आप लोग ने अपनी life में, as such, नहीं सुने होंगे, लेकिन यह foreign words हैं, और इनको, capitalized, नहीं, sorry, italic करना होता है, capitalized moon बजड़ा हो है, अच्छा, आपने emphasize, जिस word पर करना था, जिस चीज़ पर emphasize वही बात है, पीछे भी बेन गाए, कि italic word, यह italic किस word को करना था है, जिस चीज़ पर आपने बात करनी हो, तो emphasize भी तकरीब वही चीज़ हो जाएगा, इसको भी देख लीज़ेगा, नेम्स specific vessels do not italicize the model's class, manufacturer or model number, आपने जब model number लिखना होता है, आप खुछ चीज़ करियेगा, अपने cells के जो boxes अगर आते हैं, यह सारी चीज़े, इन में जब आप लोगों ने दी होते है, model number उनको italic में नहीं किया जाता है, simple आपकी language जिस चीज़ उस रहीं लिखते हैं, इनने example दे the experiment is scheduled to be performed during our future mission of the space shuttle enterprise, ठीक है, यह उनने example दे दिया आपको, अब्रिवेशन, यह जो है, आपको भी पता है, और चीज़े मुझे भी कुछ कुछ पता है, अब्रिवेशन के हैं, जिस में हम लोग क्या कहते हैं, अब्रिवेशन के हम लोग क्या कहते हैं, जिस में हम लोग क्या बी एड हो गया, पी एच्टी हो गया, बी ए हो गया, मिस्टर हो गया, मिस्स हो गया, ठीक है, यह सारी चीज़ें क्या है, हम लोग अपनी असानी के लिए इन टम्स को छोटा लिख देते हैं, मिस्स जब लिखेंगे, तो वो वर्ड जो है, ज्यादा बड़ा भी होगा, उस लिए हम लोग जो है, अब्रिवेशन्स यूज़ करते हैं, और कॉमनली एंप्लाइड इन साइन्टिफिक एंड टेक्निकल राइटिंग, आपकी जो टेक्निकल आम राइटिंग है, उसमें भी आप लोग अब्रिवेशन्स यूज़ करते हैं, और साइन्टिफिक जो राइ के लिए यूज किया है या उसके जो नेम बन रहा है वो क्या है सम एब्रिविएशन और अल्वेस फॉलओड बाइ अपिरियड कुछ ऐसे एब्रिविएशन होते हैं जो पिरियड को पिरियड जिनके आगे या उनके दर्मयान में लगाते हैं हम लोग ठीक है और कुछ ऐसे होते हैं जिनमें हम लोग पिरियड का इसमाल नहीं करते हैं यह होगी बात अल्वेज अब्रिविएट सर्टन वर्ड और फ्रेज़ इन यूर टैक्स दोज अल्वेज अब्रिविएटेड इंक्लूडिड यही मिस्टर और मिसिस बी ए पिएच्डी, बीस्सी, आपके जो बीस्सी है आरिया है, मस्सी आरिया है, मास्टर इन साइंस जो भी आप लोग कर रहे हैं हम लोग कर लोग के अबर आरिया है कई इसमय लहता है नहीं आप लोगोगों को पता है और lemon दोग उने चानलों को बता है, प्रूससी हम रोग कहते हैं ता random मन को ऑप लिया वेगजैम्पल यहां औरर यह रह जानते हैं बाकी चीजों को भी जानते हैं मुझे Weird next is acronyms, define acronyms, acronyms are the abbreviations of the things they represent and are formed by combining the first and sometimes other letters or the principal word when we take the first words we make a word, we call acronyms now we do this, why do acronyms? use acronyms to shorten phrases in order to save space हम लोग अक्रोनिम्स इस इस उस करते हैं एक तो वो छोटा वर्ड बन जाते हैं हमारे जो जगह है वो कम लेता है और तो एवाइड और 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 रेपटिशन अफ फ्रेजिस ठीक है इन में देख लें आप लोगों के एग्जम्पल्स उन दीवी है हम लोग कहते हैं RAM ROM HTML आपकी सर पढ़ाते होते हैं आप लोगों को HTML मुझे आज तक सिर्फ यही पता है कि हाइपर टेक्स मार्क अप लेंग्विज कहते हैं इसके आगे कुछ नहीं आता सियास का अच्छा डियोएस हैं डिस्क अपरेटिंग सिस्ट्रम हैं यह सारे आपके क्य नंबर्स आप लोगों को पता है 1 2 3 4 5 6 7 8 अब 2 जहां तक हम लोग नंबर्स पर लें हैं पहले है पर लोग पाली पात है कि अनलेस यू आप फॉल्विंग स्ट्याइल गाइड यूज यूज का रहे हैं फिर तो उसी को फालो करना है नहीं तो हमारी मान लें आप अगर हमा मानके तो अच्छा रहों का उन जेडर्ल गे उसे अरिविक निमेरिकल्स इसएड अएड बोध और्स आप निगनल अपरो फॉर्ड इन उच्टर का रिइनल इसमें आपने नंबर्स यूज की हैं लिखना चाहें तो हम THRW3 लिख सकते हैं लेकिन वही बात है कि अगर 3 ऐसे लिखा हुए तो हमें एक नजर देखने से पता लग जाता है कि बॉल्ड चीज लिखी वी नजर आ रही है THRW3 लिखेंगे तो वह एक सिंपल पेराग्राफ जैसे हम लोग ने इंग्लिश में लिखा होता है वैसे हो जाता है British and American Formation of Numbers यह बहुत जादे इंपॉर्टन है इसको याद रखिएगा यह MCQs के लिए है वह कहरे हैं British and American Formation of Numbers है और नीचे आपका European and International Standards for Formation of Numbers है ठीक है यहां पर वह कहारे है अगर तो आपके 2 से 4 तक नंबर है ठीक है दो से 4 नंबर हैं आपके इंटीजर में 1,2,3,4 में तो आपने कहरे कहता है without any punctuation or spacing उसको लिख देना है ठीक है 2 to 4 numbers अगर होंगे तो आप उसमें कोई punctuation mark नहीं लगाएंगे कोई कोवा नहीं लगाएंगे कोई full stop नहीं लगाएंगे कोई space नहीं देंगे simple आप उसको as it is लिख देंगे जैसे 8024 लिखा हुआ है 802 लिख दें दो number 3 number 4 numbers होंगे तो आपने उसमें कोई भी punctuation mark नहीं देनी आप दूसी बात आ जाती है use the period to indicate the decimal point यह आपको पता है मुझे भी पता है कि हम लोग जब decimal number लिखने होते है points में लिखना होता है तो हम लोग एक point लगाते है उस point को आपकी English में period कहते है ठीक है use an initial zero for numbers less than 1.0 आपने अगर कोई number लिख रहे है 1.0 से चोटा मतलब 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 तक अगर number लिख रहे हैं अगर हमने उसको decimal में लिखना तो क्या वो बनेगा 0.9 0.8 ठीक है और अगर zero ना भी लगाएं तो point जब लगा दिया तो उसका मतलब यह है कि हमारा zero exist कर रहा है point के आगे यही बात वह बता रहे हैं next वो कहरे है form numbers of five digits are more by using a comma जब आपने दो तीन यह चार number लिखे हैं उसमें तो आपने ना punctuation लगाना है ना spell punctuation में यही आ जादा ना comma लगाना है ना period लगाना है मतलब full stop बार बार मैं full stop तभी बहुरी हैं तो याद हो जाए लेकिन जब आपके number five यह five से ज्यादा होंगे तब आपने commas लगा के अपने numbers को पूरा करना होता है वो जब इंटरनेशनल और Pakistani way हम लोग लग लिखते हैं जब छोटे होते हैं वो चीज यहां पे आ रही है तो मार्क ओफ ग्रुप्स अफ त्री डिजिट्स ठीक है नेक्स है European में वो देख लेकिया क्या क्या करें है for a farm integers of two to four digits without any punctuation or spacing आपने European में लिखना है या आपके ब्रिटिश में लिखना है दोनों का यह है कि दो या चार नंबर इनके तर्मयान में नंबर नहीं कोई आपने punctuation भी नहीं लगाना space भी नहीं देना use a comma to indicate the decimal point and use an initial zero from fall number less than 1.0 1.0 मतलब दोनों की बात same है European में भी और आपके British American में भी नेक्स को कहरें General Guidelines for Using Numbers in Non-Technical Pros इसको पाड़ी जी का लेक्चर लंबा हो रहा है फिर कहेंगे कि आपने बहुत अदा लेक्चर लंबा का दिया है कुछ भी वही चीज़े बाहर बाहर रिपीट करें points हो जब आपके नंबर जादा है तो आपने कॉमा यूज करना है points and decimal use करना यह सारी चीज़ें enumeration वही numbering आपकी use enumeration in reports and other documents to identify sequence of chapters, sections, pages, numbers, figures, tables, equations, footnotes and appendix आपने enumeration करने होती है enumeration का क्या मतलब होता है आपने numbering देनी होती है अब जब आपके front के two pages होते हैं जिसमें आप लोगों के lessons लिखे होते हैं उनको देख लिए आपने उनकी enumeration होई होती है number one, number two, number three, number four जितने आपके lessons होते हैं जितने आपके chapters होते हैं वह आपकी enumeration होई होती है अगर आपके sections divide हो है तो उसको भी ABCD नाम दे दिया जाता है अगर आपने page देख लें आपके pages के नीचे भी उनने numbering की होती है enumeration की होती है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten यह enumeration है जिसमें आपको numbering दे दी जाती है sequence के साथ अब वह कहने lengthy reports में contain and enumerate all these items आपकी lengthy reports होती हैं उनमें यह सारी चीज़ें मुझूद होती है sequence chapters के भी होते है section भी बनाए होते है pages number भी होते है figures भी होती है tables भी होती है equations भी होती है appendixes भी होती है long reports में सब कुछ मुझूद होता है लेकिन आपकी जो books simple होती है उनमें शायद आपके chapters के sequence दिये हो यह आपके page number दिये हो figures और tables मुझूद होते है equations भी होती है equations के आगे चैप्टर के लिहास है अगर chapter 1 है तो उसकी equation अगर 1 आरी है तो 1.1 का देते है अगर second आरी है तो साथ ही कहा देते है 1.12 1 की ही 2 आरी है अगर change आरी है तो 1.2 हो जाएगी यह इसा अनिमरेशन दिये होती है उनने अनि टेक्निकल और साइंटिफिक डाकॉमेंट आफ मोर दन वन पेज होईवर विल अटलीस अनिमरेट इस पेज़े इस पेज़े आज़ आज़ अनि अदर आफ दीज़ेमेंट्स डाटर प्रिजेंट आपने अगर साइंटिफिक डाकॉमेंट दिखने हैं उसमें नम्बरिंग होई होगी अनिमरेशन होई अगर आपने कोई बूक देख लिया है कोई नोवल देख लिया है उसमें निमरेशन होना लाजमी और होई होती है अब आपकर चैप्टर section enumeration. Simple, आपकी अपने बुक्स लेख लेखें. Of the two general enumeration system widely used, the numerical system is clearer than the alphanumerical system. आपकी जो बुक्स हैं, उन्हें क्या होता है? उनने नम्बर देहें, one, two, three, four, rather than alphabet, a, b, c, d. ठीक है? आपकी जो general forms दी जाती है, वो numerical system होता है, alpha numerical system नहीं होता. In the numerical system, the reader can always locate his or her place in the document from the single decimal number. और आप लोग ने एक single decimal number से पता कर लेना तो हैं, कि आप कौन से page पेज पेर हैं, या कौन सा page रीड कर रहे हैं. Next है, pegnation, pegnation जो है ना simple, अगर मैं आप लोगों को को हूँ, आपने क्याना numbering numbering ही देनी है, enumeration ही करनी है, लेकिन क्या होजाएगा कि front page को आपने roman numerical numbers देने हैं, 1, 2, 3, जैसे ये दिया हमें, ठीक है, normally number the page in the body of the document with Arabic numerical starting with page 1, आपके जो last पे लिए होता है, page number जो दे रहे हों, 1, 2, 3, 4, simple आपकी counting होती है, लेकिन जब आपने किसी front medal को करना है, उस पे बात करना है, तो उसको क्या करेंगे, roman numbers में लिखेंगे, 1, 2, 3, ऐसे वाली, next are tables and figures, tables and figures आप लोगों के पे, copies में, आपकी, sorry, copies नहीं है, copies में तो खुद बनाना पड़ता है, books में, दिये होते हैं, numbers, tables and figures sequentially as table 1, table 2, table 3 and so on, आपके जितने बुक में टेबल बने होगे, उनमें बगाइदा उनने नम्बरिंग दी होगे, कि यह आपकी बुक में पहला टेबल है, और यह जाके लास्ट पे आपका टेबल लास्ट वाला है, इन लाग डुकमेंट आपके बुक बहुत बहुत जादे लाग है, बुक तो जारी बात है क्या मिस्ट्री फिजिक्स वाली देखने, उनमें लाग होती है, उनमें क्या होता है, हम लोग प्रिफिक्स यूज करते हैं, चेप्टर का नाम साज यूज करते हैं, टेबल 1 लिखेंगे तो वह समझ नह लेकिन चेप्टर 1, पॉइंट 1 जब लिखेंगे तो पता चल जाएगे कि चेप्टर 1 का फिर्स्ट टेबल हम लोग यह वला है, और आगे देख लेए, उनमें लिखा हूँ है, टेबल 1 कॉलन लगा लें या पॉइंट लगा लें दोनों की बात हैं कि वह रेफर कर रहा है, फिर्स्ट टेबल ऑफ चेप्टर 5, सिम्बल्स आगे हैं आपके, कितना रह गया है, थोड़ा सही है, सिम्बल्स क्या हैं, यूज सिम्बल्स कॉंसिस्टेंटली और एंड इन कीपिंग विद दा कॉवन प्रैक्टिस ओफ यर डिसिप्लें, सिम्बल्स क्या होते हैं हम लोग जो केमिस्टरी, बायोलिजी, एंजिनिरिंग, मैथमेटिक्स में बहुत ज़द हैं, मैथमेटिक्स तो भरी वी सिम्बल्स हैं यह सिग्मा हो गया, और क्या क्या होते हैं, पाई, आर स्क्यार, यह सारी चीज़ें सिम्बल्स हैं, अब हम लोग ने क्या करना होता हैं, को इतना जादा वो इंडिकेट मैंने कहारी ना, इतना जादा पाढ़ेंगा, आप लोगों को पता होगा, और एक दफरीड का ली जिगा, एक्वेशन्स, एक्वेशन्स आपकी कमिस्ट्री और फिजिक्स में बरी पढ़ी हैं, वही सारी चीज़ें जो हैं, इसी क्वेशन क उन्हें नहीं कर दिये हैं, उन्लेस यू अर फालूविंगा, इस प्राइल गाइड चाहिए जो एक्वेशन्स आपकी कर दिया हैं, वही हैं, नहीं तो आपने जो चीज़ यूज करनी हैं, वही हैं, इंतिग्रेट एक्वेशन्स इंट था बादी, अफ यूर तो उनको यूज करने के बाद क्या करेंगे अगर आपको अच्छा लगता है या आप मुनासिब समझते हैं तो उसके शॉर्ट से एक्स्प्लेनेशन दे दें पढ़ लें अगर तो आप एक डाप बना रहे हैं उसमें एक में इक्वेशन जो में पीछे आम लोग कहते हैं आपकी जो में बात है वह आपने क्या करना है इंक्लूड का देना स्टार्ट में यहां पे भी वही है कि आपकी कोई एक्वेशन जो आपने में रखी हुए उसको स कि अपेंडिक्स गहते हैं साइड बार जो दिया हुए है तीक को आप उनमें जो है इनकी टैल उनकी डैडिविशन और कल्कुलेशन डाले है और साइड में अपने में जो है आपनी एक्वेशन लिख देनी है साट कोई कोई क्वेशन स्टार्ट पॉमध डिस्पलेंग दें हम लोग उसको नमबर नमबर एपनर कर अनमबर एप ल्हेड रौत एक्जेमपल डेडि अग्जेमिशन थौ एक बाय थिकज़ आप झीज अदा रौ। आप लोग बताईए था कि आप लोगों को पता है कि क्या है वी डिफ्ट विलोसिटी है फाइव जो है वह मैगनिजूड है स्टाटिक फील्ड का एंड बी इजा है मैगनेटिक फील्ड स्ट्रेंथ ठीक है इफ वी डी वर टू एप्रोच यूनिटी द भी हेवियर ऑफ लेक्रिक आगे उन्होंने फिर सो अन का दिया कि आप उसको एक्सप्लेइन करते रहें बैठके स्पैलिंग्स यह बहुत अच्छा अच्छा भी टॉपिक है और इजी भी है आपको कुछ सेजेशन दी जा रही है जिसमें आप लोगों को स्पैलिंग एरर्स जो हैं फ्री डॉकुमेंट्स लिखने को मिलेंगे आपने क्या क्या करना है कि आपकी स्पैलिंग एर्स ना एक दफा रीड कर लें कि आपके कोई मिस्टेक है तो निकल जाए यह जो चीज़ फर्स पॉइंट है यह आपके पेपर के लिए जो गता है जब आपने एक दफा पेपर कर लिए उसको दबारा से रीड कर लें जो मिस्टेक से निकल जाएंगे इफ यह राइटिंग और वर जाएंगे तो निकालना है अब दूसरी बात यह कह रहे है इट कैनोट कैच वन वर्र सबस्टिटूट इफ और अब डिस्क्रीट देख लें खुद दोर स्पैलिंग होते हैं अब उस कंप्यूटर बिचार को क्या पता कि आपके आप कौंसा डिस्क्रीट कह रहे हैं ठीक है तो यह चीज़ें आपने खुद अपने माइंड में रखनी है नेक्स ए बी कंसिस्टेंट इंद स्पैलिंग और वर्स इन यूर डॉकुमेंट आपने अपने स्पैलिंग का खुद क्या रखना है यूज दे सेम डिक्शिनरी वन राइटिंग यूर फॉर्स डॉफ्स आपके फिर से गलती वकरा निकलेंगी और आपका सारा का लिखा वह जो है बेकार चला जाएगा इफ यू फर्स लर्न ब्रिटिश और कॉमन वैल्थ इंग्लिश बी केरफुल तो यूज अमेरिकन इंग्लिश स्पैलिंग और दें ब्रिटिश वार्म अगर तो आपने ब्र झिरस रिखक पामेश को यूजिया दितल निकालागव तो अपने निक्तृष के इन ब्रिटिश उक्धिश अंग्लिश कोवमनः देफके पर्सि इंग्लिश को विधे रवगो टेफा सभीब करत दो और इंगलिश है जो हम लोग लोग लिखते हैं यह पसार शीज पता है सट इतक रहा हम है तो सबक्राइब और व wagon करिस constraint onlar पts और क्टीजिस का प्रफ सक कर दो फान शोड़ा इसमोर है और देख रोल मुलम्के साइन पर अर्मेट इसा में तकूद मुलुचा ऑ दो स्वेरा प्ली मौं है क्या था और बीचछ केु रॉट बालो है कंविरा है जभिलिजहिशन रॉट गल्रेक्न क कान एक भी टाने इव और अमेरिकन गलि़ोहिक्सि घाक प्ली अ uh लाफिस अपना ख्यार रखिएगा टाटा बाई बाई